इस्राइल और हिजबुल्ला के बीच चल रही जंग से पश्चिमी एशिया में काफी तनाव बढ़ गया है हिजबुल्ला इस्राइल पर हमले की गूचना बना रहा है आपाद कालिन तैयारी विभा के प्रमुक ने बताया कि हिजबुल्ला इस्राइल के तीसरे सबसे बड़े शहर हाइफा पर कभी भी हमला कर सकता है आईडियाफ के नुसार हिजबुल्ला ने बतुबार को सीमा पार कम से कम सौ मुचान उदा दी हालंकि कुछ रॉकेट को हवा में ही गिरा दिया गया और कुछ उतरी इस्राइलिक शित्रों में गिर कर चल गए ऐसे में सवाल उठता है कि इसराइल अपने शहर हाइफा को आखिर क्यों नहीं बचा पा रहा क्या हाइफा शहर इसराइल के लिए कमजोर नस्पन चुका है एक एहम सवाल ये भी क्या कि हिजबुल्ला हाइफा पर ही हमला क्यों करना चाहता है तो बात करते हैं कि हिजबुल्ला हाइफा पर ही हमला क्यों करना चाहता है दरसल हाइफा इसराइल का तीसरा सबसे बड़ा शहर है यहां 300,000 से ज्यादा लोग रहते हैं इसराइल के पास रासाइनिक सायत्रों के साथ एक बड़ा बुनियादी ढाचा है और हाइफा शहर के पास एक बंदरगा है सबसे बड़ा अस्पताल है यह उत्तर का सबसे बड़ा और मुख्य शहर है इसलिए हिजबुल्ला हाइफा पर हमले की रणिती बना रहा है ऐसा लगता है कि इसराइल की सबसे कमजोरनस साबित हो रही है हाइफा का इलाका और यह शहर भी और खाड़ी भी क्योंकि हिजबुल्ला हूती इरान सबके निशाने पर आसानी से हाइफा शहर ही आजा रहा है हाइफा की खाड़ी और शहर के पठारी इलाकों में हिजबुल्ला की रॉकेटों से ही लगातार हमले हो रही है जिसे इसराइल जोपने की पा रहा है वो दुवार को हुए हमले के बारे में भी आपको जानकारी दे दें कि हिजपुला ने हाइफा की खाड़ी में तावर तो तरीब सोर आफिर का जुच्छ कुछ को इसराइल की एर डेफेंस सिस्टम ने रोप लिया लेकिन कुछ गिरे जिससे दो लोगों की मौत हो गई आठ सक्थमी हो गए किरियत शुमोना में 20 रॉकेट गिरे मौत भी यही हुई है ये कपल था जो अपने कुट्टे के साथ घुम रहा था हाइफा की खाड़ी के पास वाले इलाके में तीन लोग बुरी तरह से जखनी हुए हैं इसराइली फोर्स ने काहा कि हिजबुला के रॉकेट खुले इलाके में गिरे हैं कुछ को हमने रोग दिया इसराइली पुलिस और बमी स्क्वैट के रित्षमोना में कई घरों की जाच कर रही है पुलिस ने लोगों को ऐसी जगहों पर जाने से मना किया है जहां पर रॉकेट गिरे हो क्योंकि उनमें जिन्दा विस फुट अपूने की भी आशंका है अगर वो फटे तो खारी नुकसान को सकता है